लेटेस्ट News के लिए सब्सक्राइब करें और News अपडेट के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें।
Chhattisgarh बोर्ड का रिजल्ट हुआ जारी। 10वीं में तिहत्तर प्रतिशत और 12वीं में अठहत्तर प्रतिशत छात्र हुए पास। 12वीं में टिकेश वैष्णव और 10वीं में प्रज्ञा कश्यप टॉपर। तो वहीं लड़कियों ने फिर मारी बाजी। प्रदेश में 10वीं और 12वीं के नतीजे मंगलवार सुबह 11 बजे जारी कर दिए गए हैं। हाईस्कूल में जहां तिहत्तर दशमलव बैसठ प्रतिशत परीक्षार्थी उत्तीर्ण हुए हैं, वहीं 12वीं परीक्षा का परिणाम अठहत्तर दशमलव उनसठ फीसदी गया है। हाईस्कूल में प्रज्ञा कश्यप ने टॉप किया है, उन्हें सौ फीसदी अंक मिले हैं, जबकि 12वीं की परीक्षा में संतानवे दशमलव अस्सी फीसदी अंकों के साथ टिकेश वैष्णव टॉपर है। दोनों ही टॉपर मुंगेली जिले के हैं। शिक्षामंत्री प्रेमसाय सिंह टेकाम ने वीडियो कॉन्फ्रेंस से ही परिणाम की घोषणा की है। एक बार फिर बोर्ड परीक्षाओं में बाजी लड़कियों के हाथ लगी है। हाईस्कूल में बालिकाओं का प्रतिशत छिहत्तर दशमलव अट्ठाईस और बालकों का प्रतिशत सत्तर दशमलव तिरपन रहा है, जबकि 12वीं की परीक्षा में बालिकाओं का प्रतिशत बयासी दशमलव जीरो दो और बालकों का चौहत्तर दशमलव सत्तर प्रतिशत रहा है। परीक्षा परिणाम मंडल की website C G B S E dot N I C dot in पर देखा जा सकता है। रायपुर की श्रेया अग्रवाल 12वीं में सेकंड टॉपर, 10वीं में प्रशंसा राजपूत। 10वीं में दूसरे स्थान पर बेमेतरा की प्रशंसा राजपूत ने निन्यानवे दशमलव तैंतीस प्रतिशत अंक प्राप्त किए हैं। तीसरे स्थान पर बालोद की भारती यादव और जशपुर के निखिल साओ ने अंठानवे दशमलव सड़सठ प्रतिशत अंक प्राप्त किए हैं। वहीं 12वीं में दूसरे स्थान पर रायपुर की श्रेया अग्रवाल ने संतानवे प्रतिशत अंक प्राप्त किए हैं। तखतपुर बिलासपुर की तनु यादव ने छियानवे दशमलव साठ अंक प्राप्त किए हैं, वहीं तीसरे स्थान पर है। 10वीं में तीन दशमलव सतासी लाख व 12वीं में दो दशमलव बहत्तर लाख से ज्यादा परीक्षार्थी हुए थे शामिल। सीजी बोर्ड की 2 मार्च से शुरू हुई परीक्षाएं 20 मार्च तक ही हो पाई थी, जिसके बाद कोरोना के चलते 21 मार्च से 31 मार्च तक परीक्षाओं को स्थगित कर दिया गया था। हालांकि मई के पहले सप्ताह में दोबारा परीक्षा की तारीखों की घोषणा की गई थी, लेकिन हालात को देखते हुए परीक्षाएं स्थगित करनी पड़ी थी। इसके बाद राज्य शासन की ओर से 13 मई को परीक्षाएं न कराने का फैसला लिया गया था। स्टूडेंट को उनके पूर्व के परफॉर्मेंस के आधार पर नंबर दिए गए हैं। करीब साढ़े तीन हजार छात्रों को बोनस नंबर मिला है। यह नंबर उन्हें खेलकूद, एनसीसी, एनएसएस समेत अन्य कैटेगरी के अनुसार दिए गए हैं। 10वीं में तीन लाख सतासी हजार पाँच सौ बयालीस छात्र छात्राएं और 12वीं में दो लाख बहत्तर हजार आठ सौ नौ छात्र छात्राएं परीक्षा में शामिल हुए थे।
For more news updates, do subscribe, like, share and comment. Clipper28.